लड़की ने लड़के को बुलाया होगा बाजरे के खेट में चुकि प्रेम प्रसंग था सब बाते सोशल मीडिया पर भी है चैनलों पर भी आ चुकी है पकड़ ली गई होगी अक्सर यही होता खेटों में ये जितनी लड़कियां इस तरह की मरती है ये कुछी जगों पर पाई जाती है ये गन्ने के खेट में पाई जाती है अरहर के खेट में पाई जाती है बाजरे के खेट में पाई जाती है ये नाले में पाई जाती है जाड पाई जाती है जंगल में पाई जाती है यह धान के खेट में मरी क्यों नहीं मिलती है यह गेहूं के खेट में मरी क्यों नहीं मिलती है इनकी मरने की जगे वही है और कहीं पर घसीट के नहीं ले जाई जाती है को इनको घसीट के ले जाके देखता नहीं कि इनको घसीट के ले लड़की दोसी नहीं है, लड़के दोसी हैं, अबви महर उजला में, हमारे बारावनकी में अभी एक लड़के ने लड़की के साथ आया, तहाथ मत्या कर लिए, लड़की कुछ नहीं हुआ, अब लड़की मर गई होती, तो पूरा खांदान बंद कर दिया गया होता, तो कहने का मतलब यह है कि यह जो चीजें हो रहे हैं समाज में यह बहुत बड़ा पतन है और मैं अपने समाज से कहना चाहूंगा कि अब वो दिन ना ने दें कि लड़की पैदा होते हुए मार दी जाए या सती प्रता दुवारा लागू कर दी जाए अब मैं उन लड़कों को निर्दोस लड़के हैं सीबिया इंकारी हो गई है उनको छोड़ा जाए वरना अगर वो मानलिया जाँच में निर्दोस पार जाए गए तो यह उनकी जो जवानी के निजेल में बीतेंगे उनको जो मानसी प्रतारना हो रही है उनके साथ जो कुछ गुज़र रहा होगा निर्दोस लड़कों के साथ में जेल के अंदर तो यह दिन कांव वापस करेगा उनकी जवानी कांव वापस करेगा इनको कमपन्सेशन को हूं देगा इनको मौज़ा कों देगा और फिर एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि इनको प्रोथसाहन नहीं मिलना चाहिए प्रोथसाहन नहीं मिलनी चाहिए